हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं SP BAKSHI का Additional words. ये है Part-7 और Part-7 में हम लोग देखेंगे फर्स्ट वर्ड। फर्स्ट वर्ड है आपका ब्लेज। ब्लेज का अर्थ क्या होता है? तो इसका मतलब है बर्न विथ फ्लेम्स, मतलब फ्लेम के साथ जलना। और ब्लेज का हिंदी मीनिंग बोले तो होता है आग की लपटें या फिर ज्वाला। और आप मुझे कमेंट में बताएंगे, एक मैं इडियम बता रखा हूँ पहले ही कि blaze the trail. Blaze the trail का क्या मीनिंग होता है। यहाँ पर भी आपके लिए ब्लेज शब्द आया है और यहाँ पर इस इडियम की चर्चा करने के वक्त मैं ब्लेज का एक डिफरेंट मीनिंग बताया था। जब बताया था निशान बनाना, चिन्हित करना और कहीं मार्क करना, तो वो ब्लेज कहलाता है। तो इसका दो मीनिंग है ब्लेज का। पहला मीनिंग आग की लपटें और फिर ज्वाला, और दूसरा मीनिंग चिन्ह लगाना, निशान बनाना। और आपको इस इडियम के पूरे मीनिंग बताने हैं कि क्या इसका मीनिंग होता है। नेक्स्ट है आपका कॉन्विवियल। जब मैं रूट वर्ड के थ्रू बताऊंगा आप लोगों को Vocabulary, तो मैं कॉन्विवियल का भी डिस्कशन करूंगा। और इसका मीनिंग होता है फ्रेंडली। फ्रेंडली का मतलब दोस्ताना, मिलनसार, काफ़ी खुशनुमा व्यक्ति को बोलते हैं कॉन्विवियल, मतलब जो काफ़ी खुश मिजाज होते हैं वैसे लोगों को बोलते हैं कॉन्विवियल। नेक्स्ट आपका कन्यूबियल। ये है कन्यूबियल, इसका मतलब होता है ऑफ मैरिज। इसका मतलब वैवाहिक, एक शब्द में बोलते हैं ना वैवाहिक कार्यक्रम, मतलब विवाह से संबंधित, शादी विवाह से संबंधित को बोलते हैं कन्यूबियल। और जाहिर सी बात है कि मैरिज में किससे रिलेशन होता है इसका, तो हस्बैंड एंड वाइफ से। नेक्स्ट है आपका फोर्थ नंबर क्रेवन। क्रेवन का अर्थ होता है कावर्डली या फिर ऑफ क्रो। अब मैं इसके बारे में बताता हूँ क्रेवन का क्या अर्थ है। क्रेवन का मतलब है कावर्डली, मतलब डरपोक या फिर कायर, और क्रो मतलब कौवे से संबंधित, दोनों इसका मीनिंग होता है क्रेवन। अब क्रो को जो रिलेट किया जाता है, कौवे को जो रिलेट किया जाता है, वो कायरता के सेंस में उससे रिलेशन होता है। अगर आप किसी व्यक्ति को क्रो कहकर बुला रहे हैं, मतलब उसको कायर कहकर बुला रहे हैं, तो ऑफ क्रो, इस, इसीलिए ऑफ क्रो से ही आया है ये कावर्डली वर्ड। तो इसका मीनिंग है, पहला मीनिंग डरपोक या फिर कायर, और दूसरा मीनिंग कौवे से संबंधित। नेक्स्ट आपका कैजोल। कैजोल का अर्थ होता है कोक्स या फिर विडल, और इन तीनों का मीनिंग है, देख रहे हो इस बुक की खासियत बोलो या कमी बोलो, वर्ड का जो मीनिंग भी दे रखा है वो काफ़ी डिफिकल्ट सा दिया हुआ रहता है, मतलब नहीं सुने हुए वर्ड्स दिए रहते हैं मीनिंग में भी। तो इसको बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ने होते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है इसको पढ़ने में। मैं भी बहुत ज़्यादा मेहनत किया था इसको पढ़ने के लिए, और अभी आप लोगों के लिए तो काफ़ी सहज हो गया है इसको समझना, इस बुक को समझना। अब ज़रा देखो कैजोल का क्या अर्थ होता है, कोक्स का क्या अर्थ होता है, वीडल का क्या अर्थ होता है। तो इन तीनों का मीनिंग होता है कि किसी को खुशामद करना, किसी को मनाना, किसी को पटाना, किसी को फुसलाना, तो ये कहलाता है कैजोल, कोक्स और फिर वीडल। समझ गए आप। सिक्स्थ है आपका कैलस। कैलस का अर्थ है हार्टलेस, अनफीलिंग, ये है हार्टलेस एंड अनफीलिंग। और इन तीनों का क्या मीनिंग है? तो इसका मतलब है संवेदनाहीन। संवेदनाहीन मतलब किसी के पास जो फीलिंग हो ही नहीं, बिल्कुल ही दिल वाले व्यक्ति है ही नहीं, मतलब जिसके पास दिल नाम का चीज़ ही नहीं है, तो ऐसे लोगों को बोलते हैं कैलस। कैलस का मतलब संवेदनाहीन। नेक्स्ट है आपका कॉन्जुगल। कॉन्जुगल का क्या अर्थ है? इसका मतलब पर्टेनिंग टू मैरिज। क्या अर्थ है इसका? Pertaining to marriage. अब जरा देखो, आ, मतलब मैरिज से रिलेटेड चीज़ों को बोलते हैं कंजुगल। अब जरा देखो थर्ड नंबर पर गौर करो और सेवेंथ नंबर पर, ये दोनों आपस में सिनोनिमस हैं, तो इन दोनों को भी याद रख लेना। नेक्स्ट आपका कर्टेल। कर्टेल का मतलब है कट डाउन। कट डाउन एक तरह का आपका फ्रेजल वर्ब है और इसका मीनिंग होता है रिड्यूस, मतलब कटौती करना, किसी चीज़ को कम करना, खर्चे की कटौती करना, उसको भी बोलते हैं कर्टेल। नाइन्थ नंबर है कॉम्प्लिसिटी। कॉम्प्लिसिटी का अर्थ है इन्वॉल्वमेंट या फिर पार्टिसिपेशन, लेकिन ऐसे चीज़ों में पार्टिसिपेशन, ऐसे चीज़ों में इन्वॉल्व होना जो बिल्कुल ही गैर कानूनी हो, तो इसको बोलते हैं कॉम्प्लिसिटी। का मतलब होता है सह अपराध, मतलब एक साथ किए गए अपराध, तो अपराध में शामिल या फिर अपराध में लिप्त होना कहलाता है कॉम्प्लिसिटी। नेक्स्ट आपका कोनोसियोर। कोनोसियोर का अर्थ होता है कि ऐसे person with good of taste and quality, तो जिसके टेस्ट बहुत अच्छे होते हैं और उसके पकड़ होता है, तो वैसे व्यक्ति को बोलते हैं कोनोसियोर। और इसका अर्थ होता है विशेषज्ञ या फिर माहिर व्यक्ति, और ख़ास करके इसका रिलेशन है खाने पीने से। जो खाने पीने के मामले में काफ़ी माहिर हों, उनको सारे टेस्ट के बारे में पता हो। अब जैसे चीनी कम है, आप मूवी देखे होंगे उसमें अमिताभ बच्चन क्या करते हैं, वो बिरयानी को टेस्ट करते ही बता देते हैं कि इसमें कितना मात्रा में कर्ड को डाला गया है, दही को डाला गया है, कितने मिनट तक इसको पकाया गया है, वो भी बता देते हैं। तो ऐसे लोगों को बोलते हैं कोनोसियोर। नेक्स्ट आपका इलेवन नंबर कॉन्स्पिकुअस। कॉन्स्पिकुअस का अर्थ होता है आपका प्रोमिनेंटली विजिबल, मतलब विशिष्ट, इसको विशिष्ट बोल सकते हैं कॉन्स्पिकुअस को, मतलब सुस्पष्ट। तो ये व्यक्ति के संदर्भ में कैसे यूज होता है? मान लो कोई भीड़ है, कोई व्यक्ति काफ़ी विशिष्ट व्यक्ति है, और तो वो व्यक्ति दूर से ही दिखाई देता है, काफ़ी प्रोमिनेंट प्रोमिनेंटली विजिबल होता है, वो दूर से लोग उसे पहचान जाते हैं। तो वैसे विशिष्ट चीज़ों को, सुस्पष्ट चीज़ों को बोलते हैं कॉन्स्पिकुअस। नेक्स्ट आपका क्रेडेंशियल्स। क्रेडेंशियल्स का अर्थ है रिलायबिलिटी, जेन्युइननेस ऑफ टेस्टिमोनियल्स। अब जरा देखो इसका क्या अर्थ है, तो इसका मतलब है विश्वसनीयता या फिर प्रमाण पत्र जिसको बोलते हैं। तो रिलायबिलिटी मतलब विश्वसनीयता, मैं इसके बारे में पूरा अभी बताता हूँ तब आपको समझ में आएगा। टेस्टिमोनियल का अर्थ होता है कि जैसे गवाही देना होता है, कहीं पर प्रशंसा पत्र देना होता है, तो उसको भी टेस्टिमोनियल बोलते हैं। और उसके जेन्युइननेस मतलब सच्चाई कितनी है उसके बारे में जो प्रमाण दिया जाता है उसको क्रेडेंशियल बोला जाता है। मान लो आप कोई ब्लॉग लिखते हैं या फिर कोई ऐप यूज़ कर रहे होते हैं, अब कहीं पर आप राइटर बनना चाहते हैं, आप कहीं पर लिखना चाहते हैं, जैसे मैं भी लिखता हूँ, तो वहाँ पर आपको क्रेडेंशियल्स फिलअप करने होते हैं, मतलब भरने होते हैं आपके बारे में कि आप, आपकी क्वालिटी क्या है, आप क्या क्या किए हैं अभी तक, अचीवमेंट क्या है आपकी, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, आप बीटेक होल्डर, बीटेक किए हो या फिर ग्रेजुएशन किए हो, कितने सारी डिग्रियां हैं, वो सब भरना पड़ता है, कितने एक्सपीरियंस हैं, तो वो सारे चीज़ों को बोला जाता है क्रेडेंशियल्स। मतलब आपकी विश्वसनीयता क्या है। अगर कोई रीडर आपके राइटिंग्स को देखेंगे, पढ़ेंगे, तो आपके ऊपर कैसे विश्वसनीयता, उन पर एक कैसे छाप आएगा आपके प्रति कि आपकी क्या विश्वसनीयता है, तो उसका फिलअप करना ही कहलाता है क्रेडेंशियल्स। तो वही है, आपके डिग्रीज को लेकर के, आपके अचीवमेंट्स को लेकर के वहाँ पर भरना पड़ता है, उसी को बोलते हैं क्रेडेंशियल्स। एक तरह का प्रमाण पत्र बोल सकते हो उसको। खैर प्रमाण पत्र नहीं होता वो, वो खास करके वहाँ पर फिलअप करना होता है। थर्टीन नंबर है आपका कैंडर। यह है कैंडर। कैंडर का अर्थ है फ्रैंकनेस, मतलब स्पष्टवादिता। ऐसे व्यक्ति जो स्ट्रेट फॉरवर्ड बोल देते हों, मतलब जो है वो है बस, वो घुमा फिरा कर बातें नहीं करेंगे, बिल्कुल स्पष्ट तरीके से बोलेंगे। तो वैसे स्पष्टवादिता लोगों को बोलते हैं कैंडर। अब आपका नेक्स्ट है क्राइटेरियन। क्राइटेरियन आपका क्या है, तो क्राइटेरियन आपका सिंगुलर है और इसका प्लूरल क्या होता है, तो क्राइटेरिया, मतलब ओ एन को हटाकर लास्ट में ए कर देते हैं तो क्राइटेरिया हो जाता है, वो प्लूरल फॉर्म है और क्राइटेरियन आपका सिंगुलर फॉर्म है। अब इसका मीनिंग होता है स्टैंडर्ड ऑफ जजिंग, मतलब किसी भी चीज़ को जज करने के लिए क्या मापदंड होना चाहिए, तो उस स्टैंडर्ड को बोलते हैं क्राइटेरियन। क्राइटेरियन हर कोई जानता है। तो इसका क्या अर्थ होता है, मापदंड और फिर कसौटी, किस कसौटी में किसी चीज़ को मेजर किया जाए, कैसे उस, उसका, उसको मापा जाए, तो वैसे चीज़ों को बोलते हैं क्राइटेरियन। जैसे कि मान लिया जाए आप किसी एग्जाम के लिए क्वालिफाइड हैं या नहीं है, तो उसके लिए क्या देखा जाता है, तो आपकी क्राइटेरिया को देखा जाता है, आपके मापदंड को देखा जाता है। तो ये हुआ इसका मीनिंग। नेक्स्ट आपका करसरी। करसरी का अर्थ है हेस्टी या फिर कैजुअल, और हेस्टी का मतलब होता है कि लापरवाही से किया हुआ काम या फिर जल्दबाजी से किया हुआ काम, और कैजुअल का मतलब भी क्या होता है, तो लापरवाही, आकस्मिक, काफ़ी अचानक, तो ये मीनिंग होता है। कैजुअल का मतलब ही होता है लापरवाही। तो इन तीनों का मतलब है करसरी, हेस्टी और कैजुअल का मतलब लापरवाही से या फिर जल्दबाजी से किया गया कार्य। नेक्स्ट आपका कॉन्टिगुअस। एक कॉन्टीजियस नहीं है, एक कॉन्टिगुअस है, मतलब फैलने वाला बीमारी के लिए नहीं है ये, आई नहीं यहाँ पर, यू है। तो कॉन्टिगुअस का अर्थ होता है एडजेसेंट टू, मतलब सटा हुआ, लगा हुआ। मान लिया जाए ये आपका चतुर्भुज है एक, अब इससे सटा हुआ ये वाला लाइन है, तो इसको बोलेंगे ये इसके कॉन्टिगुअस है। आपका, आपका जो घर है तो आपके सटे, आपके घर से सटा हुआ जो घर है वो कहलाएगा कॉन्टिगुअस है, आपके एडजेसेंट है, आप, आपके घर से सटा हुआ है, लगा हुआ है।
सेवेंटीन नंबर आपका चेकर्ड। चेकर्ड को ऐसे भी लिखते हैं, क्यू के जगह में के भी लिख सकते हैं और यू को भी यहाँ से हटा देते हैं। तो चेकर्ड, चेकर्ड का मतलब है marked by ups and downs. इसका मतलब है, जैसे देखो ये इसका अर्थ क्या है, marked by ups and downs का मतलब कहीं पर ऐसे चिन्ह बनाना, चिन्हित करना जो ऊपर नीचे सेंस दे। मान लिया जाए ऐसे ऐसे करके ऊपर नीचे का सेंस मिले, तो ऐसे चीज़ों को बोलते हैं, ऐसे निशान को बोलते हैं चेकर्ड या फिर ये वाला चेकर्ड। अब जरा देखो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है चितकबरा। अब कोई जानवर को देखें चितकबरा, काफ़ी ऊपर नीचे फील होता है, कहीं ब्लैक कहीं वाइट कहीं ब्राउन इस टाइप का, तो उसको चितकबरा भी इसका मीनिंग होता है चेकर्ड का। दूसरा मीनिंग क्या होता है इसका, तो रंग बिरंगा, नाना प्रकार का जिसको बोलते हैं, काफ़ी भिन्न प्रकार का, तो इतने सारी इसके मीनिंग है। नेक्स्ट आपका कैनड, इसका क्या अर्थ है, कैनड। कैनड का अर्थ होता है अनफाउंडेड र्यूमर। पहली बात कि अनफाउंडेड का मतलब समझ लो, अनफाउंडेड का मतलब होता है बेबुनियाद, मतलब जिसका कोई सख्त पुख्ता ये नहीं है, क्या बोलते हैं उसका, ठोस कोई प्रमाण नहीं है, उसको बोलते हैं अनफाउंडेड, मतलब बेबुनियाद उसको बोलेंगे। तो बेबुनियाद र्यूमर को, बेबुनियाद खबर को बोलते हैं कैनड। और फिर इसको बोल, बोल सकते हैं झूठी अफवाह, झूठी अफवाह को बोलते हैं कैनड। नेक्स्ट आपका कार्नल। कार्नल का अर्थ है फ्लेशी, मतलब शरीर से संबंधित। फ्लेशी का मतलब शरीर से संबंधित और कार्नल का मतलब भी होता है शरीर से संबंधित, लेकिन मोटा ताज़ा, हिस्ट पुष्ट, वैसे शरीर से संबंधित को बोलते हैं कार्नल। काफ़ी जो तरोताज़ा दिखते हैं वैसे लोगों को बोलते हैं कार्नल। नेक्स्ट आपका ये है शिकानरी। ये शिकानरी है। शिकानरी का अर्थ होता है ट्रिकरी। ट्रिकरी मतलब हेरा फेरी करना, ठगी करना, फरेब करना। और इसका दूसरा मीनिंग है फॉल्स आर्ग्यूमेंट, मतलब झूठा इल्ज़ाम या फिर झूठा आक्षेप, इसका मतलब होता है शिकानरी का मतलब। तो चलिए हम लोग आज बहुत सारे वर्ड्स को देखें। और हाँ एक चीज़, जैसे मैं Part-7 पढ़ाया और Part-7 पढ़ाया, तो इसमें जितने भी वर्ड्स मैं दिया हूँ, ये देख रहे हो, ये जितने भी वर्ड्स मैं लिखा हूँ आप एक बार चेक कर लेना, आपके बुक में कहीं कहीं कुछ गलतियाँ भी हैं तो उसको इम्प्रूव कर लेना। यहाँ पर मैं सारा सही दिया हूँ और बुक्स में एक दो वर्ड्स हैं, मैं भूल गया कौन सा वर्ड था वो, तो उसमें गलती है, उसको आप सुधार लेना। तो चलिए आज का क्लास यहीं रैपअप करते हैं। Thank you very much.